Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। तो ध्यान दीजिएगा, construct a quadrilateral ABCD such that AB is equal to BC is equal to five point five centimetre, CD is equal to 4 centimetre, DA is equal to 6.3 centimetre and AC is equal to 9.4 centimetre. Measure BD। सबसे पहले क्या करते हैं, आपको पता है कि एक रफ डायग्राम ड्रा करेंगे। चलिए हम एक रफ डायग्राम ड्रा कर लेते हैं। तो रफ डायग्राम में कोई भी मेजरमेंट का मतलब स्पेसिफिक नहीं होता, आप कैसे भी quadrilateral बना करके आप लेवल कर देंगे इसको, ठीक है। तो यहाँ से हम ले लेते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पर अब लेवल कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ से बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि क्या करना है पहले। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक साइड ड्रा करेंगे ए बी, और उसके बाद जो है हम सी फाइंड करेंगे, और सी फाइंड करने के बाद डी फाइंड करेंगे, ठीक है। क्योंकि सारे all the four sides are given and one diagonal is also given, तो ये बहुत आसान होता है, आप किसी एक साइड को ड्रा करके ड्रा कर सकते हैं। चलिए ड्रा करते हैं। ए बी पहले हम ड्रा करेंगे। ओके, तो अब क्या करना है कि ए को सेंटर मान करके 9.4 सेंटीमीटर रेडियस लेकर के हम सी यहाँ पर आर खींचेंगे एक, और बी को सेंटर मान करके सी पर हम यहाँ पे आर खींचेंगे, और आपको दोनों जो आर्क जहाँ पे कट करेंगे वही पॉइंट मिलेगा सी, ठीक है। ओके, तो हमने ये पॉइंट ले लिया है सी, आपको ये कटिंग पॉइंट मिल गया सी। अब ज्वाइन कर देंगे ए सी और बी सी को। अब करना क्या है कि आपको सी को सेंटर मान करके 4 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के डी की तरफ यहाँ पर आर खींचेंगे, और ए को सेंटर मान करके फिर 6.3 सेंटीमीटर रेडियस लेकर के यहाँ पर दूसरा आर्क खींचेंगे जो कट करेगा सी वाले आर्क को, और वो पॉइंट मिल जाएगा डी। अब यहाँ जो पॉइंट मिला है वो आपका है डी। ए डी और सी डी को ज्वाइन कर देंगे।
अब हमारा जो है quadrilateral construct हो चुका है। तो यहाँ पर मेजर कर लेंगे BD। BD का लेंथ देखते हैं यहाँ पर क्या मिला है आपको। ये आपका आया है 5 centimetre. Okay, this is 5 centimetre. तो इसका जो BD का जो लेंथ है वो आ गया 5 centimetre. So length of BD is 5 centimetre. इस तरीके से आपका जो है ये quadrilateral construct हो चुका है। Thank you so much for watching, bye.